मैरवा थाना क्षेत्र के बिलासपुर गांव की 22 वर्षीय ज्योति का शव मिलने पर परिजनों ने साजिश के तहत हत्या करने का आरोप लगाया है। मृतका के पिता गुड्डू शाह ने छपरा के दाऊदपुर थाना में तीन लोगों को आरोपित करते हुए आवेदन दिया है। वहीं ज्योति की मौत होने पर गांव में मातमी सन्नाटा पसरा हुआ था। इधर आरोपी घर छोड़कर फरार हो गए हैं। आरोपियों में पति मुकेश कुमार, देवर रवि कुमार और सास शांति देवी है। देवर रवि ने मृतका के परिवार वालों को झांसा देकर ज्योति की हत्या कर रेलवे ट्रैक पर शव को फेंक दिया था और खुद ही फोन करके सूचना भी दे रहा है। आपकी बेटी की मौत ट्रेन से गिरने से हुई है। पिता गुड्डू शाह ने बताया कि 23 अगस्त की रात मुकेश कुमार ने मेरी बेटी को जबरन घर से लेकर मुंबई चला गया। 24 तारीख की सुबह खोजबीन होने पर पता चला कि दोनों मुंबई में है, शादी कर लिए हैं। पारिवारिक दबाव के कारण मुकेश ने 28 अगस्त को ज्योति को लेकर गोरखपुर तक आया। वहां तक परिजनों से मोबाइल से बात हुई, जिसमें ज्योति का भाई भोलू कुमार ने रवि को फोन करके कहा कि हम आ रहे हैं अपनी बहन को ले जाने के लिए, मगर रवि ने उसे मना कर दिया। कहा कि मैं ज्योति को लेकर आसाम आ रहे हैं। इसी के विश्वास में आकर भाई भोलू नहीं आया और रवि के परिजन साजिश के तहत हत्या की साजिश रच डाली, जहां रवि ने ज्योति को लेकर वैशाली एक्सप्रेस ट्रेन से छपरा तक जाने के दौरान उसकी हत्या कर शव की दाऊदपुर रेलवे ढाला के समीप फेंक दिया। इसके बाद उसने ही जीआरपी में जाकर शिकायत भी किया। तब तक जीआरपी पुलिस शव को कब्जे में ले लिया था। जीआरपी पुलिस ने फोटो दिखाया तो उसका पहचान किया, मगर वहां से भाई भोलू को सूचना दिया कि आपकी बहन ट्रेन से गिरने से उसकी मौत हो गई है। उसके बाद वहां से वह फरार हो गया। घंटों बीत जाने के बाद शव लेने कोई नहीं पहुंचा तो जीआरपी पुलिस ने परिजनों को सूचना दिया, जिसके बाद परिजनों को पुलिस ने पोस्टमार्टम कराकर शव को सुपुर्द कर दिया। पिता ने अपनी पुत्री को इंसाफ दिलाने की बात कहकर बेसुध हो जा रहे थे। उसने पुलिस प्रशासन से आरोपियों को फांसी की सजा दिलाने का मांग कर रहे थे। मृतका ज्योति पांच भाई बहन में सबसे बड़ी थी। पिता ने बड़े ही तैयारी के साथ ज्योति की शादी मैरवा के अटवा गांव में तय करते हुए सगाई किया था, मगर शादी की भनक लगते ही बड़े पापा का लड़का मुकेश कुमार गुप्ता ने ज्योति को लेकर फरार हो गया। मात्र एक सप्ताह में उसकी हत्या की खबर मिलने पर परिजनों के होश उड़ गए। ज्योति के परिजन बेसुध पड़े हुए हैं।